सो हेलो गाइज, नमस्कार। आज की इस video में आपको बताने वाला हूं गाइज, अगर आपका sd card भी अपने आप बंद हो चुका है गाइज, नो inserted का ऑप्शन आ रहा है, कुछ इस तरह से लिखा हुआ गाइज, आप इसको कैसे ठीक कर सकते हैं गाइज, आज की इस video में आपको बताने वाला हूं। तो गाइज video को आप शुरू से लेकर अंत तक जरूर देखना, तभी आप समझ पाएंगे। सो हेलो गाइज, मैं हूं राकेश, आप सभी का स्वागत है एक बार फिर से हमारे FeatureTech यूट्यूब चैनल में। गाइज चैनल पर नए गाइज चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर देना गाइज, video को लाइक नहीं किया गाइज तो video को लाइक भी जरूर करें। सो गाइज आइए video शुरू करते हैं। सो हेलो गाइज, जैसे आप सामने देख सकते हैं गाइज ये मेरा फ़ोन है, तो यहाँ पर कुछ इस तरह से लिखा हुआ आ रहा है नो inserted. तो यहाँ पर गाइज आप इसको कैसे ठीक कर सकते हैं गाइज, उसके लिए आपको बैक आ जाना है। बैक आने के बाद गाइज अब आपने अपनी सेटिंग में जाना है। तो यहाँ पर सामने सेटिंग है गाइज, सिंपल मैं इसको यहाँ पर ओपन कर लेता हूँ। ओपन करने के बाद गाइज यहाँ पर आपकी फ़ोन की सेटिंग ओपन हो जाती है। सिंपल आपने नीचे आ जाना है गाइज। नीचे आने के बाद गाइज आपके पास यहाँ पर एक ऑप्शन है गाइज जनरल मैनेजमेंट का। तो गाइज सिंपल आपने जनरल मैनेजमेंट के ऑप्शन पर क्लिक कर देना है। जैसे आप इस पर क्लिक करेंगे गाइज आपके पास यहाँ पर जनरल मैनेजमेंट की सेटिंग ओपन हो जाती है। अब गाइज आपने यहाँ पर नीचे जाना है। नीचे आने के बाद गाइज आपके पास यहाँ पर एक ऑप्शन है गाइज रीसेट का। सिंपल गाइज आपने इसको रीसेट के ऑप्शन पर क्लिक कर देना है। क्लिक करने के बाद गाइज यहाँ पर अब आपके पास एक ऑप्शन है guys reset all setting. So guys अगर आप इस पर रीसेट ऑल सेटिंग के ऑप्शन पर क्लिक कर देना है। क्लिक करने के बाद गाइज आपने रीसेट ऑल सेटिंग के ऑप्शन पर क्लिक कर देना है। जैसे आप इसके ऊपर क्लिक करेंगे गाइज यहाँ से भी आपकी जो कुछ सेटिंग चेंजिंग हो गई होगी गाइज तो वो भी अपने आप ठीक हो जाएगी। उसके बाद गाइज आपका मेमोरी कार्ड भी ठीक हो जाएगा गाइज, SD card ठीक हो जाएगा। तो सिंपल मैं इस पर क्लिक कर दे लेता हूँ गाइज यहाँ पर। सो गाइज ये मुझसे यहाँ पर पासवर्ड मांग रहा है, तो सिंपल गाइज मैं यहाँ पर अपना पासवर्ड डाल देता हूँ। सो कुछ इस तरह से गाइज। अब गाइज यहाँ पर आपके पास रीसेट का एक ऑप्शन है, सिंपल आपने इस पर क्लिक कर देना है। जैसे आप इस पर क्लिक करेंगे गाइज तो यहाँ पर आपके पास restarting device to reset setting please wait, तो यहाँ पर आपने थोड़ा वेट कर लेना है गाइज। गाइज अगर इस तरीके से भी आपका sd card ठीक नहीं हुआ गाइज तो जो दूसरी सेटिंग है गाइज आपने क्या करना है, sd card को निकाल लेना है गाइज। रबड़ होता है गाइज जो हम स्कूल में यूज़ करते हैं रबड़ गाइज, आप उसका इस्तेमाल कर सकते हैं। sd card को गाइज रबड़ से आपने थोड़ा रगड़ना है, तो उसके बाद गाइज आपका sd card ठीक हो जाता है। ये भी एक नई सेट, ट्रिक है गाइज। तो सिंपल यहाँ पर मैं इसको ऑन कर लेता हूँ अपने फ़ोन को गाइज, ये ऑन हो चुका है अपने आप ही। थोड़ा वेट कर लेते हैं।
सो गाइज ये यहाँ पर ओपन हो चुका है गाइज। इससे क्या होगा, अगर आपकी सेटिंग चेंज हो गई होगी गाइज वो ठीक हो जाएगी। यहाँ से गाइज आपका डेटा कुछ भी डिलीट नहीं होगा। तो सिंपल मैं क्या करता हूँ, यहाँ पर दोबारा से अपने SD card को ओपन कर लेता हूँ गाइज। सो कुछ इस तरह से ये मांग रहा है, तो यहाँ भी मैं यहाँ पर इसको अपडेट नहीं करूँगा। तो सिंपल मैं यहाँ पर SD card के ऑप्शन पर क्लिक करता हूँ। तो यहाँ पर माई फाइल्स के का एक ऑप्शन है गाइस, सिंपल मैं इसके ऊपर क्लिक करता हूँ। क्लिक करने के बाद आई गाइज आप यहाँ पर नीचे दे सकते हैं कि मेरा SD card ओपन हो चुका है। सो गाइज यहाँ पर जितनी भी मेरी फाइल्स थी वो ही बिल्कुल आ चुकी है गाइज। तो यहाँ पर आप दे सकते हैं कि ये कुछ सेटिंग की वजह से होता है गाइज, तभी आपका कार्ड नहीं चलता है गाइज। तो इस तरीके से गाइज आप अपने SD card को भी ठीक कर सकते हैं। आशा करता हूँ गाइज आपको वीडियो पसंद आएगा। वीडियो को लाइक जरूर कर देना गाइज। FeatureTech यूट्यूब चैनल पर नए हैं गाइज चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर देना गाइज। वीडियो के नीचे गाइज मैंने टेलीग्राम का लिंक है, आप वहां पर भी ज्वाइन हो सकते हैं गाइज। जब भी मेरी कोई लेटेस्ट वीडियो आती है गाइज तो मैं टेलीग्राम में भी अपनी वीडियोस को शेयर करता रहता हूं, तो वहां से भी आपको सीखने को बहुत कुछ मिलेगा गाइज। वीडियो देखने के लिए गाइज आप सभी का धन्यवाद।